salman khan की किस दुश्मन हीरोइन ने एक दिन में दो लाख की शराब पी ली थी? salman khan का कौन सा दोस्त दारू से करता था कुल्ला? इस वीडियो में आपको बताएंगे सलमान के दोस्तों से जुड़ी चौंकाने वाली डिटेल। salman khan और दीपिका पादुकोण की बिल्कुल भी नहीं पड़ती, मगर एक मामले में उन्होंने सलमान से ज्यादा सुर्खियां बटोर रखी हैं। दीपिका पादुकोण ने एक दिन में रणवीर सिंह के साथ दो लाख रुपए की अल्कोहल पी ली थी और इसकी खबर जब सामने आई तो हर किसी के होश उड़ गई। दरअसल गोलियों की रासलीला रामलीला फिल्म की सफलता दीपिका और रणवीर के सिर इतनी चढ़ गई कि दो लाख रुपए दारू पर बहा दिए। इसके अलावा दीपिका कई मौकों पर पब या बार में देखी जा चुकी हैं। इस दौरान उनके हाथ में ऐसा गिलास हुआ करता है जिसे एक्टर आमतौर पर सामने नहीं लाना चाहते। salman khan के दोस्त Sanjay Dutt अपनी लाइफ की कंट्रोवर्सी को लेकर अक्सर चर्चा में रहते हैं। खुलासा हुआ है कि Sanjay Dutt की जिंदगी में एक वक्त ऐसा भी था जब वो आंख खुलते ही शराब मांगा करते थे, टूथपेस्ट के बदले उसी से कुल्ला किया करते थे। महेश भट्ट ने इस बारे में बताया, एक वक्त ऐसा भी था जब Sanjay Dutt सुबह उठते ही हीरोइन के बारे में सोचते थे और शराब से कुल्ला किया करते थे। Sanjay Dutt के लिए हीरोइन की लत से उबरना बेहद मुश्किल था। Sanjay Dutt के बारे में कहते हैं कि उन्हें सलमान ने इतनी ज्यादा पीने की आदत से मना किया था, मगर वो माने नहीं। salman khan के साथ कई बार स्क्रीन शेयर करने वाली kareena kapoor रात होते ही नशे में धुत हो जाती हैं। उन्होंने इस सिलसिले में एक बार कहा भी था, बिस्तर पर सिर्फ तीन चीजों की जरूरत होती है, पहली शराब, दूसरा पायजामा और तीसरा सैफू की बोतलें। बताते हैं कि करीना पार्टियों में सिर्फ दारू के लिए ही जाती हैं और इसके लिए वो पहले ही क्लियर कर देती हैं। kareena kapoor को कई बार सार्वजनिक तौर पर शराब पीते हुए देखा गया। salman khan की फिल्म मैंने प्यार क्यों किया की हीरोइन Sushmita Sen शराब की भयंकर आदी हैं। कहा जाता है कि Sushmita Sen अगर किसी पार्टी में जाएं और शराब को हाथ न लगाएं, ऐसा हो ही नहीं सकता। Sushmita Sen अपनी लाइफ स्टाइल में शराब को हिस्सा बना चुकी हैं। हालांकि अलग बात है, वो शराब पीने से हमेशा इनकार करती रही हैं। Sushmita Sen ने शादी नहीं की और उनकी जिंदगी का यह खालीपन भी शराब पीने की वजह बना है। शराब की वजह से salman khan की हीरोइन रही Manisha Koirala की जिंदगी भी खराब हो गई। उन्हें शराब के चलते ही cancer तक हो गया। फिल्मों से दूरी बनाने के बाद Manisha Koirala शराब की ओर मुड़ी और फिर लव लाइफ के फेल होने के चलते उन्होंने इस ओर कदम ज्यादा बढ़ा दिए। कहा जाता है कि एक दौर में Manisha Koirala हर रोज शराब पिया करती थीं। दोस्तों, क्या आपके हिसाब से सलमान के इन हीरो और हीरोइन की दारू की लत गलत है? और क्या ऐसे सितारे अपने फैंस को कभी सही मैसेज दे पाएंगे? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।